नमस्कार, मैं इरशाद अली और आप देख रहे हैं UP76NEWS, खबर फर्रुखाबाद की दुनिया तक। मालगाड़ी से कटकर सफाई कर्मी की मौत, परिवारजनों ने लगाया धक्का देने का आरोप। मौत की खबर सुन परिवारजनों में मचा कोहराम। तो दोस्तों, खबर जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें UP76NEWS। रेलवे के ठेके पर काम करने वाले सफाई कर्मी की मालगाड़ी से कटकर दर्दनाक मौत हो गई। दुर्घटना प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर हुई। हमारे संवाददाता देवराज सिंह की जानकारी अनुसार थाना मऊ दरवाजा क्षेत्र के मोहल्ला रकाबगंज खुर्द निवासी किशन लाल का 23 वर्षीय पुत्र आदेश रेलवे स्टेशन पर ठेका सफाई कर्मी की नौकरी करता था। वह 2 बजे ड्यूटी पर पहुंचा। काम करते करते लगभग रात की 8 बज गई। तभी 2 नंबर प्लेटफार्म पर गाड़ी खड़ी थी, जिसके नीचे से पाइप लेकर निकल रहा था। उसी समय मालगाड़ी चल दी, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। दुर्घटना के बाद आरपीएफ इंस्पेक्टर वीरेंद्र कुमार व जीआरपी इंस्पेक्टर विजय कुमार मौके पर पहुंचे। उन्होंने शव को कब्जे में ले लिया। वहीं मां मीना देवी का रो रो कर बुरा हाल है। परिजनों की माने तो परिजनों ने धक्का देने की आशंका व्यक्त की है। स्टेशन अधीक्षक योगेंद्र कुमार शाक्य का कहना है कि खाली मालगाड़ी ने हार्न दिया था, मगर सफाई कर्मी ने सुना नहीं। वह नीचे से निकल रहा था कि दुर्घटना हो गई। वहीं पुलिस का कहना है कि धक्का देने का तो सवाल ही नहीं उठता। सफाई कर्मी धुलाई के लिए पाइप लेकर दूसरी ओर जा रहा था, परंतु फिर भी देर रात तक बड़ी संख्या में समाज के लोग जीआरपी थाने में डटे रहे। पर आप कहीं नहीं जाइए, आप जल्द, हम जल्द लौटेंगे दूसरी खबर के साथ। तब तक आप देखते रहिए UP76NEWS। और मैं एक बार फिर आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें UP76NEWS। फिर मिलते हैं कहीं किसी और वीडियो में किसी और समस्या को लेकर किसी और खबर के साथ। तब तक के लिए मैं आपका दोस्त इरशाद अली, जय हिंद।